इंसानों में एक प्रजाति होती है जिसका दिल धक धक नहीं टुक टुक करता है। धक धक इधर करता है, टुक टुक इधर करता है। ये क्रिकेट के कीड़े होते हैं जिनके पूर्वजों का एक कान रेडियो के किनारे बसा होता था, जो पाँच दिन का टेस्ट स्टेडियम में जाकर देखते, फिर घर आकर अगले रोज़ उसकी रिपोर्ट भी विस्तार से पढ़ते, फिर चौक चौराहों पर दोस्तों के साथ कई कई दिनों तक उसकी चर्चा करते। ये गुजरे ज़माने की बात है। अब तो लॉकडाउन है, अब तो टीवी के सब कीड़े अपने अपने घर में कैद हैं। तो क्या करें, हम बताते हैं। कॉपी पेन निकालिए, हाथ पर गोदना भी बना सकते हैं, क्योंकि हम आपको क्रिकेट की छह दमदार डॉक्यूमेंट्रीज के बारे में बताने जा रहे हैं। हमारी लिस्ट में पहला नंबर है उन्नीस सौ निन्यानवे में आई a bat and ball war का। टाइटल रिपीट कर देता हूं, a bat and ball war. क्या प्लॉट है इस डॉक्यूमेंट्री का? उन्नीस सौ अंठानवे में भारत और पाकिस्तान दोनों ने अपने अपने न्यूक्लियर बम फोड़ लिए। दोनों देशों में तनाव चरम पर। फिर वाजपेयी जी हमारे प्रधानमंत्री बोले, जो हुआ सो हुआ, हम बस लेकर पाकिस्तान आते हैं, बैठकर बात करेंगे। इसी माहौल में उम्मीद का बादल बनकर जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे में पाकिस्तान की टीम भारत के दौरे पर आती है, Wasim Akram की कप्तानी में, और इस टीम को फॉलो करती है एक प्रोडक्शन टीम ड्रेसिंग रूम के अंदर तक। पर सब कुछ ठीक नहीं था। शिवसेना अड़ी हुई थी, सीरीज नहीं होने देंगे। फरवरी में दिल्ली में दूसरा टेस्ट होना था। आठ जनवरी को फिरोज शाह कोटला की पिच खोद दी। पुलिस ने शिवसेना के कार्यकर्ताओं को अरेस्ट किया। ये चैप्टर खत्म हुआ तो स्टेडियम में सांप छोड़ने की धमकी आ गई। आलम यह कि तब दिल्ली पुलिस ने स्टेडियम में सपेरों की एक टीम तैनात की थी जो पूरे मैच के दौरान मैदान में सांप ढूंढती थी। लेकिन सीरीज हुई और शानदार ढंग से हुई। चेन्नई का वो टेस्ट कौन भूल सकता है? सचिन की हीरोइक इनिंग्स और उसके बावजूद इंडिया का मैच हारना, और फिर चेपक स्टेडियम में दर्शकों का खड़े होकर पाकिस्तान के लिए तालियां बजाना, या फिर दिल्ली में फिरोज शाह कोटला में कुंबले का पारी में दस विकेट लेना। ये सीरीज कितनी यादगार थी। भारत और पाकिस्तान जो एक हिंसक इतिहास को साझा करते हैं, भारत और पाकिस्तान जो साथ में खेलते हैं तो लगता है कि जंग का मैदान खोल दिया है। भारत और पाकिस्तान जब उन्नीस सौ निन्यानवे में खेले तो क्या हुआ, आपको डॉक्यूमेंट्री में नजर आएगा बहुत सारी चीजें जो नई होंगी। और क्या नया होगा? आलाप नुसरत फतेह अली खान का इस डॉक्यूमेंट्री के बैकग्राउंड में। इस डॉक्यूमेंट्री के डायरेक्टर हैं टोनी डेविस और इसे आप यूट्यूब पर देख सकते हैं। दूसरी डॉक्यूमेंट्री है दो हज़ार दस में आई Fire in Babylon. क्या है प्लॉट? सत्तर और अस्सी के दशक की वेस्ट इंडीज की क्रिकेट टीम की कहानी, उनके कायांतरण की कहानी है।
उन्नीस सौ चौहत्तर में क्लाइव लॉयड टीम के कैप्टन बनते हैं। अलग अलग प्रायद्वीपों से आए नौजवान मिलकर क्रिकेट की टीम बनाते हैं, अलग अलग प्रायद्वीपीय देशों से आए लोग, और इनको एक सांचे में ढालते हैं क्लाइव। उन्नीस सौ पचहत्तर में वो पहला वर्ल्ड कप जीतते हैं, लेकिन उस साल का अंत वेस्ट इंडीज के लिए बहुत खराब होता है, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया के साथ टेस्ट सीरीज में वेस्ट इंडीज पाँच एक से हार जाती है। डेनिस लिली और जेफ थॉम्सन की बाउंसर गेंदों का जवाब वेस्ट इंडीज के पास नहीं था। इस हार के बाद कप्तान लॉयड ने सिर्फ एक सेंटेंस कहा, this will never happen again, ये दोबारा कभी नहीं होगा। और इसके लिए क्लाइव ने क्या किया? अपने हथियार तेज करने पर जोर दिया। इस कोशिश से सामने आई फास्ट बॉलिंग की वो पौध जिसने दुनिया भर के बल्लेबाजों में खौफ भर दिया। Michael Holding, Andy Roberts, Joel Garner, Colin Croft, इनको खतरनाक चौकड़ी का नाम मिला। ये वेस्ट इंडीज के क्रिकेट के सुनहरे दौर की नींव रखने जा रहे थे। और इसका एक उदाहरण कि खौफ क्या था, उन्नीस सौ छिहत्तर में ये टीम इंग्लैंड के दौरे पर गई। टोनी ग्रेग ने दावा किया वेस्ट इंडीज की टीम को घुटनों पर ला देंगे। हुआ इसके उलट, और वेस्ट इंडीज ने अपने बदले हुए सुरों के साथ, तेज ऊंची लहराती गेंदों के साथ इंग्लैंड की धज्जियां उड़ा दी। आपको पता है, तब इंग्लिश मीडिया ने वेस्ट इंडीज के खेल को क्रिकेट के लिए खतरनाक कहा था, इसके बॉलर्स को टेररिस्ट तक कहा गया था। ये उस अजेय वेस्ट इंडीज टीम के बनने की कहानी है जो उन्नीस सौ अस्सी से उन्नीस सौ पंचानवे तक एक भी टेस्ट सीरीज नहीं हारी। इस डॉक्यूमेंट्री में रेयर फुटेज है, उस दौर के दिग्गजों के इंटरव्यू हैं और वेस्ट इंडीज का खालिसपन भी है। मजा आएगा आपको देखने में। इस डॉक्यूमेंट्री के डायरेक्टर हैं स्टीवन रिले और इसे भी आप यूट्यूब पर देख सकते हैं। तीसरी documentary the test, a new era for Australia team, दो हज़ार बीस में आई है ये डॉक्यूमेंट्री। और इसका प्लॉट क्या है? मार्च दो हज़ार अठारह में ऑस्ट्रेलिया का साउथ अफ्रीका दौरा शुरू होता है। तीसरे टेस्ट का तीसरा दिन ऑस्ट्रेलिया के कैमरन बैंक्रॉफ्ट एक पीली पट्टी छिपाते हुए पकड़े जाते हैं। ये सैंड पेपर था, माने रेगमाल का कागज। नई गेंद पर रगड़कर पुरानी बनाने के लिए वो इसे मैदान के अंदर लाए थे। क्रिकेट में ये गैर कानूनी है। तीसरे दिन का खेल खत्म होने तक तहलका मच जाता है। अगले दिन का खेल शुरू होने से पहले कप्तान और उपकप्तान बदल दिए जाते हैं। स्टीव स्मिथ, डेविड वार्नर और कैमरन बैंक्रॉफ्ट अपने ही देश में विलेन बन जाते हैं। क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया इन तीनों खिलाड़ियों पर प्रतिबंध लगा देता है। कोच भी इस्तीफा देते हैं। जस्टिन लैंगर, पुराने ओपनर, उनको कोच बनाया जाता है। कप्तानी टिम पेन को दी जाती है। अब इन दोनों के कंधों पर ऑस्ट्रेलिया को उबारने का भार है, क्योंकि सिर्फ मैच में परफॉर्मेंस दुरुस्त नहीं करनी है, अपने देश को वापस अपने सपोर्ट सिस्टम का हिस्सा बनाना है।
दो हज़ार उन्नीस के वर्ल्ड कप में तीनों प्लेयर्स पर लगा बैन खत्म हो चुका है। डेविड वार्नर सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाजों की लिस्ट में दूसरे नंबर पर आ चुके हैं। वर्ल्ड कप के दो हफ्ते बाद एशेज सीरीज की बारी है और एशेज की शुरुआत में पूरा स्टेडियम रुला देने की हद तक स्लेजिंग कर रहा है। सीरीज आगे बढ़ती है। समूचा इंग्लैंड स्टीव स्मिथ को आउट करने का रास्ता खोजने में जुटा है। आठ एपिसोड की सीरीज आपको बताएगी कि ये जो क्रिकेटर पर्दे पर खुदा से नजर आते हैं, ये आम इंसानों की तरह ही हंसते हैं, तनाव लेते हैं, रोते हैं। ये डॉक्यूमेंट्री सीरीज क्रिकेट का इंसानी चेहरा दिखाती है। इसके डायरेक्टर हैं एड्रियन ब्राउन और इसे आप अमेजॉन प्राइम पर देख सकते हैं। लिस्ट में चौथी है क्रिकेट फीवर मुंबई इंडियंस, दो हज़ार उन्नीस में आई ये डॉक्यूमेंट्री। क्या है प्लॉट? I P L की चमक धमक, इसे मिस कर रहे हो तो आप इस सीरीज को परफेक्ट सुकून के साथ देख सकते हैं। ये कहानी है मुंबई इंडियंस के दो हज़ार अठारह के सीजन की। अलग अलग कल्चर से आए क्रिकेटर कैसे एक दूसरे के साथ तालमेल बिठाने की कोशिश कर रहे हैं। तमाम कोशिशों के बाद भी एक टीम की तरह खेलने का सुख फ्रेंचाइजी लीग में नहीं मिलता। सब कुछ मैच के नतीजे पर डिपेंड करता है। एक्सपेरिमेंट का वक्त नहीं। चोट के बावजूद खिलाड़ी को बाहर बिठाना अफोर्ड नहीं कर सकते क्योंकि उनमें अपनी जगह को लेकर असुरक्षा है। ऐसे ही कई अंदरूनी किस्से हैं। ये सीरीज आपको पर्दे के पीछे की I P L की दुनिया दिखाती है। दो हज़ार अठारह वो बरस था जब मुंबई इंडियंस लीग फेज में टूर्नामेंट से बाहर हो गई थी। अगले साल उसने वापसी की, खिताब अपने नाम किया। I P L के इतिहास की सबसे कामयाब टीम की असफलता का सफ़र कैसा था, ये खिलाड़ियों ने, मैनेजमेंट ने और फैंस ने कैसे देखा, इसे इस डॉक्यूमेंट्री में दिखाया गया है। इसके प्रोड्यूसर हैं कोंडे नास्ट एंटरटेनमेंट कंपनी और इसे आप देख सकते हैं नेटफ्लिक्स पर। लिस्ट में पांचवा नंबर है आउट ऑफ the Ashes का, दो हज़ार दस में आई डॉक्यूमेंट्री। क्या है प्लॉट? अफगानिस्तान दो हज़ार दस का साल, दशकों से लड़ाई चल रही है। बम विस्फोट, ड्रोन हमले, सुसाइड बॉम्बिंग रोजमर्रा की जिंदगी का हिस्सा बन चुके हैं। ऐसे में इस मुल्क ने क्रिकेट में खुशी तलाशी और इस कोशिश को दो वर्षों तक एक कैमरा क्रू कैप्चर करता रहा। ये डॉक्यूमेंट्री अफगानिस्तान क्रिकेट टीम के दो हज़ार दस के आई सी सी वर्ल्ड टी ट्वेंटी में क्वालिफाई करने की कहानी है। ये अफगानिस्तान क्रिकेट की बुनियाद की कहानी है। ये कहानी दो हज़ार आठ में शुरू होती है जब टीम के पास खेलने के लिए मैदान तक नहीं था, अच्छी क्वालिटी के स्पोर्ट्स इक्विपमेंट्स नहीं थे, लेकिन एक चीज़ थी, जुनून, और इसीलिए कमियों के बावजूद उन्होंने शिकायत नहीं की। वर्ल्ड टी ट्वेंटी खेलने के बाद जब टीम वापस अपने देश लौटती है तो काबुल की सड़कों पर लोगों की भीड़ झूमती है। ये अफगानिस्तान के लिहाज से बिल्कुल अलग नज़ारा था। अफगानों को इस खेल पर इतना भरोसा कि वो कहते हैं कि अगर इस दुनिया को कोई चीज़ युद्ध की गर्मी से बचा सकती है तो वो क्रिकेट है। इस डॉक्यूमेंट्री को डायरेक्ट किया है टिमोथी अल्बोन, लूसी मार्टिन्स और लेस्ली not ने। इसे आप यूट्यूब पर देख सकते हैं।
लिस्ट में छठवां और आखिरी नंबर है Bodyline, it's just not cricket का। दो हज़ार दो में आई ये डॉक्यूमेंट्री। क्या है प्लॉट इसका? बॉडी लाइन बहुत चर्चित है। उन्नीस सौ बत्तीस तैंतीस में इंग्लैंड की टीम एशेज खेलने ऑस्ट्रेलिया के दौरे पर पहुंची। इंग्लैंड की कमान डगलस जॉर्डन के हाथ में थी और ऑस्ट्रेलिया के कप्तान थे बिल वुडफॉल। इस सीरीज में एक नए नवेले खिलाड़ी पर सबकी नजर थी, चौबीस साल का नौजवान Don Bradman. दो साल पहले ही उन्नीस सौ तीस की एशेज सीरीज में ब्रैडमैन ने अकेले नौ सौ चौहत्तर रन बनाए थे और ऑस्ट्रेलिया ने इंग्लैंड को उसके घर में दो एक से मात दी थी। अब इंग्लैंड की टीम एशेज खेलने ऑस्ट्रेलिया गई थी, उन्हें अपना बदला पूरा करना था और इसके लिए कप्तान डगलस जॉर्डन का क्या प्लान था, ब्रैडमैन को रोकने का क्या प्लान था। वो अपने साथ लेकर आए थे दो हथियार जिनके नाम थे बिल वोक और हेरोल्ड लॉरवुड। इन दोनों तेज गेंदबाजों को साफ निर्देश था कि पूरी ताकत से बल्लेबाजों के शरीर को निशाना बनाकर गेंद फेंकें, लेग साइड की तरफ बाउंसर्स फेंकें, बैट्समैन गेंद से बचने की कोशिश करें और किनारा अड़ाकर गेंद कीपर को या दूसरे फील्डर्स को थमा बैठे। इसी को लेग थ्योरी या बॉडी लाइन कहा गया। ऑस्ट्रेलिया की टीम इसके लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं थी। कई खिलाड़ी इस सीरीज में बुरी तरह घायल हुए। इंग्लिश टीम पर क्रिकेट को कलंकित करने का इल्जाम लगा। कहानी इतनी बिगड़ी कि इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के राजनीतिक संबंधों में खटास आने लगी। ऑस्ट्रेलिया के कप्तान बिल वुडफॉल ने एक प्राइवेट मीटिंग में तब कहा था कि यहाँ पर सिर्फ एक टीम क्रिकेट खेल रही है और वो इंग्लैंड की टीम नहीं है। ये बयान लीक हुआ तो अलग ही बखेड़ा हुआ। ये डॉक्यूमेंट्री क्रिकेट पॉलिटिक्स इसकी गुत्थम गुत्थी का दिलचस्प ब्यौरा है और क्रिकेट इतिहास की सबसे विवादित और रोमांचक टेस्ट सीरीज की कहानी क्रिकेट के शौकीनों के लिए एक ट्रीट की तरह है। किसने डायरेक्ट किया है इसे? लिंक कंटेनर ने, और इसे आप यूट्यूब पर देख सकते हैं। lallantop पर ऐसे ही रिकमेंडेशंस आपको लगातार मिलते रहेंगे। ये रिकमेंडेशन तैयार की हमारे साथी अभिषेक कुमार ने।